इस वीडियो में हम समझते हैं कि strength क्या होता है जब हम strength of material का study कहते हैं तो पहले जो word आता है सोम में जो पहला word होता है वह होता है हमारा strength word strength ठीक है तो कई बार जो है इंटर्व्यूज में यह पूछ लिया जाता है कि what do you mean by the strength strength ठीक है तो यहां पर जो basically strength जो पूछा जाता है वह material का strength के perspective में पूछा जाता है तो इसको समझेंगे कि किसी भी material का strength का मतलब होता क्या है देखो strength जो है it is nothing but a simply यह क्या होता है एक stress value होता है यह stress ही value है stress का value ही होता है जैसे stress होता है आपका जिसका की अगर unit का बात करो strength भी होता है but it is limited value in case एक level होता है किसी भी material का और यह स्टेंथ ओ material होता है ज़िए पारे में हमें पता है कि कि यह किसी material का property नहीं होता है और Raf भी material का properties बताता है कि वो material जो है कितना strong है ठीक है तो strength से हमें यह पता चलता है हम statement देखके समझने के कोशिच करता है यहां पर मैंने लिखा हुआ है it is a maximum amount of stress that a material can withstand without failure maximum amount of strength जो कोई material जील सकता है इसको simple meaning बता हो तो जील सकता है तब तक वह बीना फेल हुए वह जील सकता है अब दो को यहां पर यह failure term का मतलब क्या हुआ यह failure किसी भी type यहां पर failure हो सकता है या तो यहल्ड failure हो सकता है तो यह तो value के लिए जैसे यहां पे देखो यह एक बार है ठीक है इसमें मैं force लगा रहा हूँ इसमें force लगा रहा हूँ तो होगा क्या ज़्यादा जैसे जैसे हम force का value increase करेंगे तो यह देखो यह graph में जो है इसका load का value जैसे जैसे यहां पे हम बना दे जाएंगे टिक है डिपंड करता है वह इंजीनियस पे कि कोई भी component को, कोई भी कानेंट को यहां कोई भी machine component को वह किस वैल्यू तक वह फिलियर उसको मानेंगे टिक है जैसे जो ज्यादा safe चीज़ां होती है उसको हम यहीं पर फिलियर उसका समझ लेते हैं आगे बढ़नी ही नहीं देता है ठीक है जहां पे जान वगर्ण का थोड़ा इसू और होता है ठीक है जहाँ पे हमारा चलो ठीक है लाइफ का कोई इस्यू नहीं है तो हम उस मटेल को यहां तक यूज करते हैं ठीक है इस डिफॉरमेशन तक तो फैलियर जो टाम है वह तो एक Engineer DECIDE करता है किसी भी Component के लिए जो है Yaylding जो कही यहीं पर होता है उसी को failure मान ने जाता है कुछ Component के लिए जो है Plastic Deformation जब Start होता है तब जाके हम उसको माल लेते हैं कुछ के लिए Plastic Deformation जब Last Ind पर होता है यानि Ultimate joint पर होता है यहां पर Ultimate point पर होता है वहां पर हम failure मानते हैं कुछ के लिए जब तक fracture नहीं हो जाता जब तक तूट नहीं जाता तब तक हम failure नहीं मानते हैं कुछ की case में endurance यानि fatigue failure होता है मतलब जहां पर बार बार load लगता है जैसे की सिंपल से थोड़ा hammer लो और इस block पे बार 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 इसको बार बार इसे पीटते रो तो इससे होता क्या है कि यह वाला जो है block जाए वह कम force में ही जल्दी break हो जाता है rather than जैसे है अगर हम इस पे कोई constant force लगा कि इसको break करना चाहेंगे तो ठीक है मतलब उसके beyond वाले beyond जगर stress का value जाएंगे तो वहां पे fatigue failure हो जाएगा और उसके पहले तक नहीं होगा तो उस ultimate point को endurance limit बोलते हैं endurance limit उसी तरह shear failure के case में shear stress shear strength आता है तो strength जो है generally वह इस पे decide करता है कि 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 टाइप का वहां पे failure हो रहा है ठीक है तो failure का value यहां पे देख लो जैसे yielding होगा यहां पे failure अगर होगा तो वहां पे yield strength हम लेंगे ultimate failure हम एजूम किया है तो ultimate strength होंगे तो strength जो है बहुत types का किसी material का हो सकता है वह हमारी desire पे depend करता है कि हम किस type का strength का use करना चाहते है अपने machine component को design करने के लिए ठीक है हम yield strength का use करना चाहते है या ultimate strength का use करना चाहते है या तो फिर endurance strength का use या फिर fracture sorry fracture strength का या फिर shear strength का वह depend करता है हमारी usage पे ठीक है तो strength basically maximum amount of stress है यानि limiting stress है ठीक है जो कि different type of failure को होने से रोकता है up to that ठीक है तो hope your strength term जो है आपको summary में आया होगा thank you so much and good luck आपको